नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं Ankit Awasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के 15 मिनट में 30 मिनट में 15 सवाल के सेशन में, जिसमें हम railway, ssc, बैंकिंग और डिफेंस के 15 सवाल करते हैं। स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। जल्दी से सेशन को साथियों से शेयर कर दीजिए और पढ़ना शुरू करिए क्या कुछ खास है आज के सेशन में। काजल, अनिल, चंचल, मोहित, अनन्या, सभी साथियों को वेरी गुड इवनिंग। जल्दी से सेशन शेयर करिए। Mohit Bisht, Nirmala, Dalpat, Nisha, very good evening. Session share करिए और पढ़ना शुरू करिए क्या कुछ खास है आज के सेशन में। सबसे पहली और जरूरी बात रेफरल कोड के संबंध में, मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप Unacademy पर 10% डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं ऑन ऑल Unacademy सब्सक्रिप्शंस, फिर चाहे यूपीएससी हो या ssc. आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, NITI Aayog, national institute of transforming India के नए सीईओ के रूप में फिर से एक साल का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। किसका बढ़ा दिया गया है? अमिताभ कांत का एक साल का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। वे अमिताभ कांत जिन्हें 2017 में सीईओ नियुक्त किया गया था, अब उन्हें एक साल के लिए एडिशनल कार्यकाल दे दिया गया है, ठीक है ना। तो ये याद रख सकते हैं, 2016 के बाद से, माफी चाहूंगा, 2016 के बाद से इनका कार्यकाल अब एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। Amitabh Kant national institute of transforming India, that is NITI Aayog के सीईओ हैं, है ना। इन्हें 2016 के अंदर कैबिनेट के मतलब सीईओ के रूप में सरकार के द्वारा नियुक्त किया गया था। 1980 बैच के ये आईएएस अधिकारी हैं, केरल कैडर में ये कार्य कर चुके हैं। बात की जाए नीति आयोग की तो आपको मालूम होना चाहिए कि भारत में प्लानिंग कमीशन के स्थान पर नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया था और इसके द्वारा भारत में विभिन्न प्रकार से प्लानिंग को पार्टिसिपेट किया जाता है। इसके हेड के रूप में हमेशा नरेंद्र मोदी जी यानी देश के प्रधानमंत्री होंगे, फिर चाहे जो भी इसके प्रधानमंत्री बने वो इसके हमेशा हेड रहेंगे, ये याद रखने वाली बात है। चेयरपर्सन इसके हमेशा देश के प्रधानमंत्री ही होंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, काफी महत्वपूर्ण सवाल है, इसे समझिएगा। और सवाल यह है कि हाल ही में डायरेक्टर कंट्रोलर, जो हमारे यहाँ पे ड्रग कंट्रोलर हमारे द्वारा है डीसीसीआई, उसके द्वारा सिप्ला जो दवाई है हमारे पास में, उस दवाई का मतलब सिप्ला जो हमारे यहाँ की कंपनी है, अब वो मॉडर्ना की कोविड 19 वैक्सीन को मार्केट में उपलब्ध कराएगी। यानी कि हमारे पास में जो मॉडर्ना वैक्सीन है, जो मैसेंजर आरएनए आधारित वैक्सीन है, भारत में आने वाली इकलौती विदेशी वैक्सीन जो मैसेंजर आरएनए पर आधारित है, उसे सिप्ला मार्केट में उपलब्ध कराने जा रहा है। पॉइंट नंबर वन, इसे आप याद रख सकते हैं। तो सिप्ला के द्वारा यह कार्य किया जा रहा है। याद रखिएगा कि यह वैक्सीन भारत में नो इंडेमनिटी क्लॉज के साथ, यानी कि वह 100 पेशेंट के ऊपर यह नापी जाएगी, इसके साथ भारत में आ रही है। सिप्ला मॉडर्ना वैक्सीन को बेचेगा। इससे पहले भारत में फाइजर ने आने के लिए बहुत प्रयास किए थे, लेकिन भारत सरकार के द्वारा इंडेमनिटी क्लॉज लगाए जाने के कारण वो नहीं आ पाया। मॉडर्ना 100 इंडेमनिटी क्लॉज के साथ आ रहा है, यानी कि 100 लोगों पर वो टेस्टिंग के लिए तैयार है और वो भारत में सिप्ला नामक कंपनी के साथ आएगा। साथ में मैं आपको यह भी बता दूं कि ये वैक्सीन मैसेंजर आरएनए आधारित वैक्सीन है। अभी तक भारत में तीन वैक्सीन चल रही हैं, जिसमें से एक का नाम कोविशील्ड है, दूसरी कोवैक्सीन है, तीसरी स्पुतनिक है। तीनों ही एडिनो वायरस बेस्ड वैक्सीन है। इनमें अभी तक मैसेंजर आरएनए कहीं भी उपयोग में नहीं हुआ है। मैसेंजर आरएनए वाली दो वैक्सीन जो भारत आना चाहती हैं, उनमें एक का नाम मॉडर्ना है, दूसरे का नाम फाइजर है। मॉडर्ना इंडिया आ रही है, सिप्ला उसे इंडिया में बेचेगी, लेकिन कितने रुपए में होगी, कब मिलेगी, ये जानकारी नहीं दी गई है। क्लियर? तो ये जानकारी आप जान सकते हैं, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है वो भी जान लीजिए। अच्छा हाँ, सिप्ला के बारे में थोड़ी सी जानकारी और मैं दे देता हूं। इसके जो संस्थापक थे सिप्ला के, वो ख्वाजा अब्दुल हमीद थे और वर्षा वर्तमान में वाई के हमीद जो हैं और उमंग वोहरा, वो सिप्ला के इस समय पर मालिक हैं, यानी कि चेयरपर्सन और सीईओ हैं। ठीक है, मुंबई आधारित ये एक कंपनी है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने राज्य में सभी जिलों के स्तर पर, हाँ भाई संगीता कुमारी बिल्कुल है, है ना, अभिनव कुमार अभी तक फिक्स नहीं हुआ है, बताएंगे जल्दी ही जैसे ही होगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। हाँ जी, किस राज्य सरकार ने राज्य के सभी जिलों में जिला स्तरीय उद्योग और निवेश प्रोत्साहन एजेंसी स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो उड़ीसा ने निर्णय लिया है। इसके अंतर्गत होगा क्या? इसके अंतर्गत उड़ीसा जो है वो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी विकसित करेगा जिला लेवल के ऊपर। और कौन करने जा रहा है? नवीन पटनायक जी के द्वारा यह निर्णय लिया गया है। उड़ीसा के अंदर district level industry and investment promotion agency को विकसित किया जाएगा। यह कार्य यहां पर किया जा रहा है, ठीक है ना। यह तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। इंडिया की इकोनॉमी के अंदर इस प्रकार के कार्य जहां पर हर जिले को प्रमोट किया जाएगा, वहां की विशेषताओं के आधार पर ऐसा कार्य उड़ीसा करने जा रहा है। उड़ीसा में नवीन पटनायक जी की सरकार है, ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन उससे पहले बता दें उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर, गणेशी लाल गवर्नर हैं, भीतरकनिका सिमलीपाल यहां के नेशनल पार्क हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न में आगे की तरफ बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न मिलता है, हाल ही में मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया गया है। किसे घोषित कर दिया गया है? WHO के द्वारा चीन को, क्योंकि उसने कोरोना बना लिया है। ऐसा नहीं है, क्योंकि चीन में लगातार तीन साल से मलेरिया का कोई भी पेशेंट नहीं मिला है। ऐसी स्थिति में जब तक कोई देश तीन साल तक कोई भी मलेरिया का पेशेंट ना मिले तो ऐसी स्थिति में उसे मलेरिया मुक्त घोषित किया जा सकता है। तो मलेरिया मुक्त घोषित किया जा चुका है WHO के द्वारा चाइना को। यह तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। इंडिया मलेरिया मुक्त नहीं है, यह भी आप ध्यान रख लें। साथियों, मच्छर जनित बीमारी को खत्म करने के लिए सत्तर साल से प्रयास जारी हैं, तब जाकर के यह कार्य हुआ है। तीस जून को विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा चीन को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है। यह तथ्य आप लोग याद कर सकते हैं। 1940 से यहां पर मलेरिया पाया जा रहा है और मतलब काफी सारे सालों की प्रयास के बाद अंत में जाकर के यह मलेरिया मुक्त बना है। इसके अलावा और जो रिसेंट डेज में मलेरिया मुक्त बने हैं देश, उनमें से एल सल्वाडोर 2021 में, अल्जीरिया अर्जेंटीना 2019 में, पराग्वे उज्बेकिस्तान 2018 में मलेरिया मुक्त हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। गुजरात में अहमदाबाद मैनेजमेंट एसोसिएशन में जापानी जेन गार्डन काइजन अकादमी का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? वर्चुअली उद्घाटन किया गया। किसके द्वारा किया गया? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। साथियों, newly inaugurated Japanese style Zen garden in Ahmedabad. तो अहमदाबाद के अंदर जेन गार्डन बनाया है जो कि अहमदाबाद के अंदर मैनेजमेंट एसोसिएशन के द्वारा डेवलप किया गया है। इसका प्रधानमंत्री के द्वारा वर्चुअली इनॉग्रेशन किया गया था, ठीक है ना। तो ये इन्होंने अहमदाबाद में विकसित किया है जैन गार्डन, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं साथियों, ये एक जॉइंट एंडीवर है जो भारत और जापान के व्यवहारों को, मतलब इन दोनों की दोस्ती को विकसित करने के लिए काम आएगा, लोगों को एक दूसरे की जगह के बारे में जानकारी दिलवाएगा। जापान जो कि पैसिफिक एशिया में, इस पैसिफिक ओशन में स्थित एक देश है, चार आइलैंड से मिलकर बना है, जिसमें सबसे पहले आइलैंड का नाम होकाइडो है, दूसरे का नाम होन्शु है, उसके बाद में शिकोकू है और उसके बाद क्यूशु है। तो होकाइडो, होशु, शिकोकू, क्यूशु यहाँ के चार प्रमुख आइलैंड हैं। ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> संयुक्त राष्ट्र संघ के भारतीय संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय संघ के यानी chairman of Indian Federation of Union United Nation Association के रूप में हाल ही में इलाहाबाद हाईकोर्ट के जो पूर्व जज हैं इन्हें IFUNA का चेयरमैन बनाया गया है। कौन है ये? शंभुनाथ श्रीवास्तव। ये क्या थे? तो शंभुनाथ श्रीवास्तव जो हैं वो इलाहाबाद हाईकोर्ट के अंदर पहले जज रह चुके हैं। इन्हें क्या बनाया गया है? Indian Federation of United Nation Association के अंदर चेयरमैन बनाया गया है, यानी कि इनका मेंबर सदस्य नियुक्त किया गया है। हाल ही में भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री ने किस राज्य में हाई स्पीड ट्रैक का उद्घाटन किया है? तो साथियों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। अगेन, ये उद्घाटन मध्य प्रदेश में किया गया है। इसका महत्व क्या है मैं आपको वो बता दूं कि जितने भी बहुत तेज चलने वाली गाड़ियां होती हैं, चाहे फिर वो किसी भी कंपनी की हो, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, जो भी गाड़ियां हैं, इंडिया में आने के बाद इंडियन रोड की कंडीशंस के आधार पर उनका ट्रायल किया जाना जरूरी होता है और उनकी ट्रायल करने के लिए एक कोर्ट का निर्माण जरूरी होता है, एक ऐसे रोड का निर्माण जहां पर यह कार्य किया जा सके। तो इस कार्य को करने के लिए मध्य प्रदेश की पीतमपुर डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट किया गया है। यह असल में एक ऐसा ट्रैक है जिस पर बहुत तेज गति से गाड़ियों को भगा करके बड़ी हाई स्पीड ट्रेन गाड़ियों को भगा करके उनकी स्पीड टेस्ट, उनका स्पीड टेस्ट करने के साथ साथ उनके अंदर ड्यूरेबिलिटी, उनके अंदर जो फीचर्स हैं एबीएस, एबीडी, उनका चेकअप किया जा सकेगा। इस प्रकार का कार्य इंदौर से 50 किलोमीटर दूर पीतमपुरा के अंदर किया गया है। इंदौर शहर से 50 किलोमीटर दूर यह स्थित है। यहां पर विभिन्न प्रकार की जो महंगी गाड़ियां होंगी उनका अब सर्टिफिकेशन किया जा सकेगा। ये ट्रैक गाड़ियों को भगाने के काम में आएगा जो टेस्टिंग के लिए उपयोगी है, और ये एशिया का सबसे बड़ा ट्रैक कहलाएगा, एशिया का सबसे बड़ा ट्रैक बनेगा। इसे नेट्रिप परियोजना के तहत विकसित किया गया है। ये largest and most significant initiative है ऑटोमोटिव सेक्शन के अंदर। एशिया का सबसे बड़ा टेस्टिंग क्रिट रोड हमारे द्वारा बना दिया गया है। नेट्रिक्स जो है ये हाई स्पीड ट्रैक्स के लिए जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित संस्कृत दैनिक के संपादक चौसठ वर्षीय कौन है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो साथियों editor of Sanskrit newspaper KV Sampath का हाल ही में निधन हो गया है। ये संस्कृत में अपने समाचार पत्र का संपादन किया करते थे। प्रधानमंत्री समेत विभिन्न लोगों ने इन्हें अपने द्वारा मतलब श्रद्धांजलि दी है। ये पद्मश्री पुरस्कार से भी 2020 में सम्मानित किए गए थे। इनका हाल ही में निधन हो गया है। केवी संपत इनको हाल ही में सम्मानित भारत सरकार के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं। न्यायमूर्ति रवि विजय कुमार मलीमठ को किस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के साथियों, हिमाचल प्रदेश के chief justice of Himachal Pradesh के रूप में नियुक्त किया गया है। यह एक संवैधानिक पद है और इसकी नियुक्ति जो है वो आर्टिकल 223 के तहत की गई है। Vijay Kumar Malimath high court of Himachal Pradesh के चीफ जस्टिस होंगे। इनका कार्यकाल 1 जुलाई से प्रारंभ हो गया है। यह तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ट्विटर ने, यह भी महत्वपूर्ण नियुक्तियों में महत्वपूर्ण सवाल है, ट्विटर ने भारत के लिए नए शिकायत अधिकारी यानी ग्रीवांस अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो आंसर है साथियों जेरेमी कैसल जो हैं, इन्हें हाल ही में भारत में नए ग्रीवांस ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है। याद रखिएगा, भारत में से अभी जो अभी ये जो अपने <clears throat> चतुर थे उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। याद रखिएगा, इसके चलते भी इसका विरोध हो रहा है। विरोध क्यों हो रहा है? क्योंकि ट्विटर ने अल्टीमेटली उस व्यक्ति को नियुक्त किया जो कि भारतीय कानूनों के अनुरूप नहीं है। भारतीय कानूनों के अनुरूप नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि यह व्यक्ति जो कि भारत के IT rules के हिसाब से इंडियन होना चाहिए था, जब इनके द्वारा इंडियन व्यक्ति को नियुक्त नहीं किया गया है। जेरेमी कैसल नए ग्रीवांस ऑफिसर बनाए गए हैं, लेकिन ये नए कानूनों के अनुरूप नहीं है। यानी कि ये मतलब आपको मालूम होना चाहिए, इनसे पहले धर्मेंद्र चतुर को नियुक्त किया गया था जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया। जैक डोर्सी सीईओ हैं और इनके द्वारा एक इंडियन को नहीं अमेरिकी को नियुक्त किया गया है, जो कि हमारी सेवा शर्तों के विरुद्ध है। तो इसके चलते हुए IT rule ना मांगने के ऊपर ट्विटर के ऊपर शिकायत दर्ज की जा सकती है।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस विश्व में हर साल कब मनाया जाता है? तो साथियों 30 जून के दिन अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस यूनाइटेड नेशंस के प्रयासों के द्वारा वर्ष 2012 से मनाया जा रहा है, 2016 से मनाया जा रहा है। और यह घटना विशेष रूप से साथियों दो उन्नीस सौ आठ में एक घटना हुई थी साइबेरिया के अंदर, जिसमें कि एस्टेरॉइड्स के द्वारा काफी बड़ा सिग्निफिकेंट एक नजारा देखने को मिला था। उसकी याद में एस्टेरॉइड को बनाया जाता है। एस्टेरॉइड होते क्या हैं? अंतरिक्ष में जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं वो सामान्यतया ग्रह हैं। ग्रह के अलावा जो अन्य छोटे-छोटे ग्रह हैं जिनका आकार स्पष्ट नहीं है, जिनके खुद के उपग्रह नहीं है, संख्या हजारों में जिनकी एक साथ है और वो सामान्यतया सूर्य के एक पाथ में चक्कर लगा रहे हैं, वो एस्टेरॉइड कहलाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस विश्व में हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो साथियों अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस यूनाइटेड नेशन के द्वारा 30 जून को मनाया जाता है। इंटरनेशनल डे ऑफ पार्लियामेंट बनाया जाता है। यहां पर <clears throat> दुनिया की विभिन्न संसदीय व्यवस्थाओं को आपस में एक दूसरे से मिलने के लिए इनिशिएट किया जाता है। 2018 में ही इसे मनाना शुरू किया गया है। इसके माध्यम से यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली प्रयास करती है कि जिन देशों के पास पार्लियामेंट है उनके सांसद आपस में मिले जुलें और एक दूसरे को बताएं कि संसदीय व्यवस्था के क्या लाभ हो सकते हैं। एक अच्छा प्रश्न और बनता है एक महत्वपूर्ण पुस्तक से। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश जिनका नाम है आर वी रविंद्रन, उनकी एक पुस्तक आई है जिसका नाम है anomalies in law and justice. इसका इनॉग्रेशन किसने किया है? तो हमारे सीजेआई हैं एन वी रमन्ना, इनके द्वारा इस पुस्तक का इनॉग्रेशन किया गया है। और यहां पर यह जो पुस्तक लिखी है वो anomalies in Indian judiciary system इनके द्वारा लिखी गई है लॉ एंड जस्टिस के नाम से। तो जस्टिस एन वी रमन्ना के द्वारा इस पुस्तक का उद्घाटन किया गया है। आर वी रविंद्रन खुद भी भारत में सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि एन वी रमन्ना भारत के 48वें सीजेआई हैं, यह तथ्य आपको मालूम होना चाहिए। स्पोर्ट्स की न्यूज में अगर हम बात बताएं <clears throat> तो आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप में महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा हाल ही में किसने जीत ली है? तो साथियों राही सरनोबत ने हाल ही में शूटिंग वर्ल्ड कप के अंदर ये चैलेंज जीत लिया है। ये ऑनगोइंग आईएसएसएफ वर्ल्ड कप के अंदर जीता है। मालूम होना चाहिए राही सरनोबत इसकी वजह से अब टोक्यो ओलंपिक में भी पार्टिसिपेट कर पाएंगी। ये राइफल पिस्टल शॉटगन के अंदर टॉप कर गई हैं, gold medal 25 metre pistol event के अंदर जीतने में कामयाब हुई हैं। इसके साथ साथ भारतीय निशानेबाज जो मनु भाकर हैं वो सातवें स्थान पर रही हैं, ये तथ्य आपको मालूम होना चाहिए। हाल ही में बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि सबसे कम उम्र में भारत के तीनों फॉर्मेट में मैच में पदार्पण करने के लिए कौन आया है, मतलब किसने सभी फॉर्मेट में, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, चाहे वनडे हो, चाहे टेस्ट मैच हो, उसमें अपना मतलब इनॉग्रेशन कर दिया है, तो वो है शेफाली वर्मा, जिन्होंने बहुत ही कम समय में डेब्यू कर लिया है। डेब्यू का मतलब इन्होंने पहला मैच खेल लिया है। टी ट्वेंटी में ये 15 साल दो सौ उनतालीस दिन की एज में ही खेल ली थी।
टेस्ट के अंदर ये 17 साल एक सौ उनतालीस दिन में खेल ली और वनडे में 17 साल 150 दिन की एज में ही इन्होंने मैच खेल लिया है। तीनों फॉर्मेट में इन्होंने अपना डेब्यू कर लिया है। ये थे सारे सवाल। उम्मीद है आप सभी साथियों को 10 मिनट में 15 सवाल अच्छे से महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ प्राप्त हो गए होंगे। यदि आप चाहते हैं मेरे साथ में इस पूरी क्लास की पीडीएफ प्राप्त करना, सेशन से जुड़े रहिए। मेरा टेलीग्राम चैनल है Ankit Awasthi सर, जहां पर आपको इस क्लास की पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप चाहते हैं पेड कोर्सेज में मेरे साथ पढ़ना तो ssc में मेरे द्वारा इकोनॉमिक्स शुरू की गई है। यदि आप चाहते हैं तो उसके साथ जुड़ सकते हैं। Unacademy पर my referral code is Ankit ten. Class लेने के लिए आप Unacademy लर्निंग ऐप मोबाइल में इंस्टॉल करें गूगल प्ले स्टोर से। अंकित टेन के माध्यम से आप 10% फीस में डिस्काउंट प्राप्त कर पाएंगे। Unacademy पर जितने भी एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं उन सब की क्लासेस भी आपको उसी के साथ साथ प्राप्त हो जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। आपका समय शुभ हो। धन्यवाद।